प्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे मरकरी यानि की बुद्ध ग्रह से संबंदित 20 रोचक तत्यों के विशे में तो फ्रेंट्स चलिए शुरू करते हैं फैक नमबर एक है बुद्ध ग्रह का कोई चंदमा या उपग्रह नहीं है इसका गुत्वा का शनबल बहुत ही कम है फैक नमबर टू बुद्ध ग्रह का पता आज से 5000 वास पूर्ण सुमेरी सबयता के लोगों ने लगाया था फैक नमबर त्री पुद्ध ग्रह को देखने के लिए नंगी आखों से देखना होता है या सुरूदे के ठीक पहले और सुर्यास्त के ठीक बात देखा जा सकता है फैक नमबर फोर पांच ग्रहों में बुद्ध भी ऐसा ग्रह है जिसे हम नंगी आंखों से देख सकते हैं ऐसे बुद्ध ग्रह के दिन और रात के तापमान में बड़ा अंतर पाया जाता है इसका दिन के समय तापमान 450 डिग्री सेल्शियाश तरह रात के समय तापमान 0 से माइनस 176 डिग्री सेल्शियाश तक पहुंच जाता है फाइक नमबर 6 बुद्ध ग्रह की सतह उबर खावड़ है इस पर कई क्रेटर यानि की विशाल गड़े भी मौजूद है बुद्ध की सतह पर पाए जाने वाले कई कड़े किलोमीटर तक की लंबे और कई किलोमीटर तक की गहरे भी है फाइक नमबर 7 बुद्ध सबसे अधिक घनत वाला ग्रह है पत्वी का घनत 5.43 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है जबकि भुद्ध का घनत 5.51 ग्राम परति सेंटीमीटर क्यूब है फाइक नमबर 8 बुद्ध ग्रह पत्वी से 26 कुना छोटा है वैगानिकों का मानना है कि पत्वी के केंद की इस तरह बुद्ध ग्रह का केंदर लोहे से बना है इसका प्त्वी के लौ केंज से अधिक बड़ा होगा फैक नमबर नाइन बुद्ग्रह ब्रहस्पत के उपग्रह गैनिमेडे और सन के उपग्रह टाइटन से भी छोटा है फैक नमबर टेन बुद्ग्रह को अंग्रेजी में मरकरी कहते हैं या एक रोमन देवता का नाम भी है बुद्ग्रह की खोज किसने की इसके बारे में कोई इसपष्ट प्रमाड नहीं है हलाकि या पहली बाद दूरवीन के माध्यम से 17 सताब्दी में खगोल विदों गलीलियो गलीली और थामस हैरियर द्वरा देखा गया था फैक नमबर 11 दूरवीन की मदस से बुद्ग्रह को देखने वाले सबसे पहले वेक्ति महान वेग्यानिक गलीलियो गलीली थे फैक नमबर 12 सूर से बुद्ग की दूरी 57.9 एक मिलियन किलो मीटर है फैक नमबर 13 बाकी साथ किरहों के तुलना में बुद्ग्रह सबसे अधिक तेजगज से सूर की प्रकिरमा करता है या एक सेकन्ड में 47.3X 162 क्लोमिटर की यात्रा करता है जबकि प्रथविकी रप्तार 29.78 क्लोमिटर प्रतिस सेकन्ड है फैक नमबर 14 बुद्ध ग्रह की सताय पत्वी की सताय से तीन गुना मोटी है फैक नमबर 15 सूर के सबसे नजदीक होने के बाद भी बुद्ध ग्रह सौरमंडल का दूसरा सबसे गर्म ग्रह है पहले इस्थान पर सुक्र है जो सबसे अधिक गर्म है फैक नमबर 16 बुद्ध ग्रह का एक साल अठासी दिन का होता है फैक नमबर 17 बुद्ध ग्रह का एक दिन पत्वी के 69 दिन के बराबर होता है बुद्ध का एक सौर दिन पत्वी के 174 दिन के बराबर होता है फैक्ट नमबर 18 बुद्ध ग्रह के दो सालों में तीन दिन होते हैं अथाथ बुद्ध ग्रह सूर की दो बार परिक्रमा करने में जितना समय लगाता है उतने समय में वह अपनी धुरी पह तीन बार परिक्रमा कर लेता है फैक्ट नमबर 19 बुद्ध ग्रह सूर की परिक्रमा अंडाकार पत पर कहता है परिक्रमा कहते हुए सूर से इसकी निकटतम दूरी 4.7 लाग किलो मेटर और अधिकतम दूरी 7 करोड किलो मेटर होती है सबसे नजदीक वाले बिंद को पेरी हेलेन और सबसे दूर वाले बिंद को अप हेलेन कहते है फैक्ट नमबर 20 बुद्ध ग्रह पर वजन कम हो जाता है यदि पत्वी पर किसी विर्थ का वजन 100 किलोग्राम हो तो बुद्ध ग्रह पर उसका वजन 38 किलोग्राम हो जाएगा तो फ्रेंट्स ये थे मरकरी यानि की बुद्ध ग्रह से संबने 20 इंट्रेस्टिक फैक्ट्स फ्रेंट्स ये वीडियो आपको कैसा रगा कमेंट बाक्स में जुरूर बताएं और ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो के लिए चैनलों को सब्सक्राइब अवस कर लें चलिए मिलते नेक्ट वीडियो में थैंक यू